राजस्थान में इस साल मानसून की अच्छी शुरुआत के बाद किसानों ने बड़े पैमाने पर उड़द और मूंग की बुआई की, लेकिन बुआई के कुछ ही दिनों बाद हुई अत्यधिक बारिश और फिर सूखे जैसे हालात के चलते इन फसलों में 40 से 50 फीसदी तक का नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है। दरअसल अगस्त में हुई भारी बारिश से मूंग और उड़द की फसल को काफी नुकसान हुआ है। ज्यादा बारिश से कई जगहों पर फसलें गिर गई तो कहीं गलने लगी। जो फसल बची है उसमें ज्यादा फलियाँ नहीं बन रही। माना जा रहा है कि इस समय बारिश न होने से नमी की कमी और अधिक तापमान के कारण भी उपज में गिरावट आ सकती है। जानकारों का कहना है कि ज्यादा बारिश होने से सबसे ज्यादा ज्वार और मूंग की फसल खराब हुई है। इसके अलावा कई इलाकों में उड़द, मक्का, ग्वार, soyabean और मूंगफली की फसलें भी खराब हो चुकी हैं। फसल खराब होने के कारण किसानों को लागत निकालना भी मुश्किल लग रहा है। राजस्थान में अगस्त में अधिक बारिश और बाद में सूखे के कारण तिल की उपज में भी गिरावट आने की उम्मीद जताई जा रही है। वहीं देखा जाए तो राजस्थान में बाजरा सबसे अधिक होता है और इसकी खेती लगभग 40 से 50 लाख हेक्टेयर में की जाती है। बाजरा की पैदावार 7 से लेकर 10 फीसदी तक कम हो सकती है, ऐसा अनुमान लगाया गया है। बाजरे में दाना बनने की अवस्था पानी की जरूरत होती है, लेकिन इस समय बारिश न होने से बलियों में दाने का वजन भी कम बताया जा रहा है। शुरू में अधिक बारिश और बीच में सूखे जैसे हालात के कारण राजस्थान की प्रमुख फसलों ग्वार, मोठ और मक्का की पैदावार में गिरावट आने की उम्मीद है। अगर सितंबर में बारिश हो जाती है तो तोरिया, sarson और दलहनी फसलों फसलों की अच्छी बुआई हो जाएगी, नहीं तो रबी फसलों पर भी इस सूखे का असर दिखाई दे सकता है। Bureau report, market times TV.